Islam, Islam ने क्या किया? मुसलमानों की बात मैं नहीं कर रहा हूं, मुसलमानों की बात मैं कर ही नहीं रहा हूं। Islam ने ये, इसीलिए Islam ने क्या किया, जो बात Tulsidas जी कहते हैं ना, सुनो उमा ते लोग अभागी, हरि त्याग भय विषय अनुरागी, वही बात Islam कहता है। कहता है जिना हराम है, शराब हराम है। Islam कहता है कि जो भी बाहर भाग, तुम बाहर जो मजा ले रहे हो वो सब हराम है, क्योंकि अल्लाह तो कल्ब में बैठा हुआ है ना। Islam, क्या मैसेज है Islam का, मुसलमान इसको समझा ही नहीं पाता। यही बात Tulsidas जी कहते हैं, सुनहु उमा ते लोग अभागी, हरि त्याग भय विषय अनुरागी। सुनहु, सुनहु उमा ते लोग अभागी, हरि त्याग भय विषय अनुरागी। हरि त्याग भय विषय अनुरागी की भगवान का त्याग करके किसमें पड़ गए? सेंसेस के भोग में। यही बात Islam कहता है। कहता है जो भी सुख तुम बाहर ढूंढ रहे हो वो हराम है, बाहर जो भी तुम ढूंढ रहे हो वो हराम है। जिना हराम है, नशा हराम है, शराब हराम है, संगीत हराम है। क्यों? क्यों हराम है? क्योंकि ये तुम्हें अंदर से काट रहा है, बाहर ले जा रहा है। और तुम्हारा मालिक कहां बैठा? कल्ब में। अर्शुल ताला कल्ब मोमिन। और यही बात गीता कह रही है द्वितीय अध्याय के चौदहवें श्लोक में। यही बात गीता कह रही है द्वितीय अध्याय के चौदहवें श्लोक में। तो इसका मतलब हम लोग संसार छोड़ दें, हिमालय चले जाएं, समंदर में डूब जाएं? नहीं बाबूजी, यही बात तो नहीं करना है। इसी बात को तो मैं आपको बता, दूसरे अध्याय का चौदहवां श्लोक, मात्रा स्पर्शास्तु कौन्तेय शीतोष्ण सुख सुख दुखदा आगमपयो अनित्यास निस्तम स्थितस्व भारत। हे कुंती पुत्र, सुख दुख, सर्दी और गर्मी को देने वाली इंद्रियों और विषयों के संयोग तो अनित्य है, क्षण भंगुर है। गीता का द्वितीय अध्याय, सेकंड चैप्टर, कौन सा श्लोक? फोर्टीन्थ। ये तीनों एक ही बात कह रहे हैं। Islam बड़ा शानदार धर्म है। मुसलमानों को मैं क्या कहूं, अभी उल्टा सीधा बोल दूंगा फिर ये पिनपिनाएंगे, आरएसएस का आदमी है। और यही इनकी कमजोरी है कि ये अपनी गलती को सुनना ही नहीं चाहते। इनकी तारीफ करो, Islam की तारीफ की जा सकती है।
बांग्लादेश में जो कांड हुआ, चलो जहां मुसलमान रहे वहां लड़के औरतें बच्चे सुरक्षित ना रहे, तब वो मुसलमान नहीं है, तब फिर कोई और है। वो जिनके पास ईमान है वहां जो लोग रहे, वहां लड़के बच्चे स्त्रियां सन्यासी या असुरक्षित रहे, असंभव, असंभव। फिर वो मुसलमान नहीं है, फिर वो कोई और है। पढ़ो हजरत मोहम्मद की जीवनी, पढ़ो हजरत मोहम्मद की जीवनी। बांग्लादेश में जो घटनाएं घट रही हैं, जो वहां चीजें घट रही हैं, उसको सबको विरोध करना चाहिए, सबको विरोध करना चाहिए, खुलकर विरोध करना चाहिए। वो क्या हिंदू, क्या मुसलमान, क्या ईसाई, क्या सिख, सबको करना चाहिए। जहां भी इंसानियत मारी जा रही हो उसका विरोध सबको करना चाहिए। और अगर आप नहीं कर रहे हैं, इसका मतलब आप शैतान के साथ हैं। Islam, Islam ने कहा मूर्ति भी आपको बाहर ले जाती है, तो मूर्ति का विरोध कर दिया कि मूर्ति भी आप बाहर ही देखते हो, बाहर देखना ही नहीं है जब तक ईमान ना आ जाए। और जब ईमान आ जाएगा, जब आप अरहत हो जाओगे, जब आप निर्वाण को प्राप्त हो जाओगे, ये सारी चीजें आपकी सेवक लक्ष्मी जी, जहां आप विष्णु बने, जहां आप अरहत हुए, स्पिरिचुअलिज्म की दासी है कौन? मटेरियलिज्म। भगवान विष्णु की दासी है कौन? लक्ष्मी जी। है तो पत्नी बेसिकली, लेकिन रहती विष्णु जी के साथ ही। और विष्णु विहीन लक्ष्मी जी फिर चंडिका हो जाएंगी, काली, दुर्गा, विध्वंस मचाना शुरू कर। तो मेटेरियलिज्म को छोड़ना नहीं है ना। पैदल चले, कौन बोल रहा है? वही पुरानी तख्ती लिखा है, उठा ले जो सत्तर साल पहले तख्ती चलती थी, ये स्मार्ट बोर्ड सब छोड़ दे, तख्ती ले आए। वो गांव में नरकुल होती थी, नरकुल ले लें और फिर नरकुल से लिखे और जितने विज्ञान की उपलब्धियां हैं सब छोड़ दे, मोबाइल वोबाइल सब पानी में फेंक दे। कौन बोला, कौन कह रहा है ऐसा? सब मानव की सेवा के लिए है। मटेरियलिज्म मानव की सेवा के लिए है, लेकिन वो सेवा तब करेगा जब वो स्पिरिचुअलिज्म के साये में रहेगा।
इसलिए अनिवार्य है तुम लोगों के लिए स्पिरिचुअल पाथ पर चलना। अगर तुम स्पिरिचुअल पाथ पर नहीं चले तो ये मटेरियलिज्म जो है ये तुम्हारा सेवक के बजाय तुम्हारा दुश्मन बन जाएगा, तुम पर कब्जा कर लेगा एआई और मानव सभ्यता का विनाश हो जाएगा।